मीरा भाइंदर वसई विरार आयुक्तालय अंतरगत आने वाले नाला सुपारा में अपराध वो नसी के कारोबार का ग्राफ बड़ी तेजी से बढ़ता जा रहा है बिते 31 दिसंबर को पेलहार पुली स्टेशन अंतरगत बिलाल पाडा में रहने वाले भवन निर्माता प्रमोद सिंग को याकूब से रुखान नामक व्यक्ति द्वारा जवरन धमकाते हुए फोन पर मेरे पास बंदूक है 12 बजे से पहले मेरे खाते में 10,000 रुपए डाल दे वरना मैं तुम्हें गोली मार दूँगा ऐसी धमकी दी गई थी वही याकूब द्वारा प्रमोद को दी गई धमकी का ओडियो फॉन में रिकॉर्ड हो गया अब शही में आज़े तरको गोली मार हो हुँगा और लिख्षे देरा जाच्या भी यह कंप्लेट रदा बल्ला साहर उसके बंदूक हो मेरे खाकर गोली हुआ रहे है यह तो मेरे अकांट है यही नंबर है मेरे अकांट 10,000 रुपए डाल यह तो गोली काले मेरे मेरे अकाण में 10,000 डाल दे वर नहीं है नाला सुपण महीं है यह हूं वहीं इस मामले में दरे सहमे प्रमोद ने दो जनवरी को पेलहार पुलिस टेशन में याकूप के खिलाफ मामला दर्ज करवाया था वहीं इस मामले में भविश्य में कोई गंभीर घटना ना घटे जिसके चलते पुलिस के वरिष्ट अधिकारियों ने पेलार पुलिस को उक्त अपरात का सिग्र पर्दा फास करने का आदेश दिया वहीं यह मामला सेंटरल क्राइम ब्रांच को दिया गया जिस पर क्राइम ब्रांच की टीम को टक्नीकी विश्टेशन वो मुख्विरों द्वारा प्राप्च जानकारी से पता चला की आरोपी याकूब शेरु खान नासिक के माले गाओं में छिपा है जिस पर पुलिस की सेंटरल क्राइम ब्रांच की टीम के संग्राम गायकवाड महसवेले वह अनिल नागरे को तदकाल माले गाओं नासिक रवाना किया गया तथा माले गाओं के तारकद छेतर से जाल बिछाटर याकूब सेरु खान को गिरफतार कर लिया गया यह संपूर्ण मिशन क्राइम के पुलिस उपायुक्त अविनास आंबूरे और क्राइम के पुलिस आयुक्त मदन बल्लाल के मारग दर्शन में क्राइम के पुलिस सहायुक्त मदन बल्लाल के मार्ग दर्शन में केंद्रिय अपराद जात साखा के पुलिस निरिक्षक राहुल राख सहायत पुलिस निरिक्षक दत्तात्रे सरक पुलिस उप निरिक्षक ही तेंद्र विचारे पुलिस कर्मी संग्राम गायक वाड महेस वेल अनिल नागरे, हनुमन्त सूर्यवंसी, सिवाजी पाठिल, राजराम काले और संतोष चवान के अथक प्रयासों द्वारा सफल रहा। नाला सोपारा से क्राइम रिपोर्टर स्टिवी नियूज की एक रिपोर्ट एक रिपोर्टर रियूज की एक रिपोर्टर स्टिवी रिपोर्टर राजर।